Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आपके लिए बहुत ही delicious Aloo tikki chat की रेसिपी लेकर आई हूँ। ये chaat खाने में बहुत delicious लगता है और इसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए इसे बनाना शुरू करती हूँ। तो इसके लिए मैंने तीन आलू को उबाल कर ठंडा कर लिया है। अब मैं इसे अच्छी तरह से छील लूँगी। ये देखिए, आलूओं को मैंने अच्छी तरह से छील लिया। अब मैं इसे मैश कर रही हूँ। आप चाहें तो ग्रेटर में इसे ग्रेट कर लें। अब मैं इसमें डाल रही हूँ टेस्ट के अकॉर्डिंग आधा चम्मच से थोड़ा ज़्यादा नमक, दो हरी मिर्च और थोड़ा सा हरा धनिया को मैंने फ़ाइन कट करके रखा था, इसे डाल दिया है। और ये एक कटो, आधी कटोरी मैंने चावल का आटा लिया है। तो कोई सा भी आपके घर में चावल हो उसे आप फ़ाइन ग्राइंड कर लें, चावल का आटा तैयार हो जाएगा। या फिर इसकी जगह पर आप सूजी को भी ग्राइंड करके ले सकते हैं और नहीं तो फिर कॉर्नफ्लोर का जो पाउडर आता है उसे ले लें। अब आलू में इस चावल के आटे को डालकर मैंने अच्छी तरह से मैश कर लिया है। तो करीब फोर टेबल स्पून मैंने इसमें चावल का आटा डाला है। थोड़ा सा आटा हमारा बच गया। तो अब मैं इसकी गोल गोल टिक्की एक बराबर साइज़ में तैयार कर लूँगी। ये देखिए, ये इसलिए बन जाते हैं। आप चाहें तो हाथों में तेल लगा लें। तो इसी तरह से मैं एक बराबर से सभी टिक्की को तैयार कर लूँगी। ये देखिए, सभी टिक्की को मैंने बना लिया है। तो मैं इसे डीप फ्राई कर रही हूँ। आप चाहें तो इसे शैलो फ्राई करें। मुझे टिक्की क्रंची चाहिए, इसलिए मैं इसे डीप फ्राई कर रही हूँ। तो ये देखिए, एक तरफ से टिक्की फ्राई हुए मैं पलट रही हूँ, लेकिन ये अभी और फ्राई होंगे, इसमें अभी बढ़िया सा कलर नहीं आया है। तो एक बार मैं इसे और पलट के फ्राई करूँगी। ये देखिए, अब इसमें बढ़िया सा सुनहरा कलर आ गया है। तो इस तरह से मुझे एकदम क्रंची टिक्की चाहिए। तो अभी आगे मैं आपको अपनी टिक्की की आवाज़ सुनाऊंगी, ये कितनी क्रंची बनी है। तो इसे मैं निकाल लेती हूँ। अब आप इसकी आवाज़ सुनें। ये देखिए, हमारी टिक्की कितनी क्रंची और delicious बनी है। बाकी की तैयारी दिखाती हूँ। तो ये मैंने दही लिया है, इसमें मैंने एक चम्मच पाउडर शुगर और आधा चम्मच से थोड़ा कम मैंने सेंधा नमक डाला है। और ये है mli gud aur khajoor ki khatti meethi delicious चटनी। इसकी रेसिपी मैंने ऑलरेडी डाल रखा है, लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और ये है हरा धनिया की चटनी। बस हरे धनिया में मैंने लहसुन, हरी मिर्च और नमक दे के ग्राइंड कर लिया है। और ये है ज़ीरा और लाल मिर्च का पाउडर, जिसे हमने भून के पाउडर बनाया है। और ये है काला नमक। तो चलिए अब मैं इसकी प्लेटिंग करती हूँ। तो ये देखिए, हमारी एकदम क्रंची आलू को कितनी अच्छी तरह से ये टिक्की क्रंची एकदम टूट रही है। जब आप इस Aloo tikki chat को खाएंगे तो आपको पापड़ी chaat का भी मज़ा आने वाला है। तो जब इस तरह से आप भी एकदम क्रंची टिक्की बनाएंगे तो आपको भी बहुत मज़ा आएगा। अब इसके ऊपर मैं डाल रही हूँ दही, जिसे मैंने चीनी और नमक देकर तैयार किया है।
अब इसमें गया हरा धनिया और इसके ऊपर ये खट्टी मीठी इमली गुड़ और khajoor की चटनी। आजकल मार्केट में रेडीमेड भी ये सब चटनी मिल रही है, आप चाहें तो मार्केट से रेडीमेड पैक भी मंगा के यूज़ कर सकते हैं। इसके ऊपर मैंने डाला काला नमक और ये ढेर सारा भुना हुआ ज़ीरा और लाल मिर्च का पाउडर। अब इसमें chaat वाला पूरा लुक लाने के लिए मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा कटा हुआ प्याज और ये महीन वाली सेव। तो बस बहुत ही delicious Aloo tikki chat बनकर तैयार है। इसे एंजॉय करें। हमारी रेसिपी आपको कैसी लगती है अपना फीडबैक ज़रूर दें। वीडियो पसंद आती है तो वीडियो को लाइक करें। चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for.